ब्रेक केवाल आपका स्वागत है हमिरपोर की बाल स्कूल में तिरंगे का गाइव होने पर लोगों में गहरा रोश पैन पा हुआ है पिछले चे महिनों से तिरंगे की जगा केबल पोल ही होने से जिला परशशन की कारेवाई पर सवाल उठ रहे हैं क्योंकि इससे पहले भी कई बार गटिया कपड़ा तिरंगा में लगाय जाने से बारबा तिरंगा फ़रता जा रहा है अब तिरंगे के गाइव होने पर लोगों ने गहरा रोश पैक्त किया है तिरंगे के गायब होने पर lsui के पदादिकारी ने जिला उपयक्त को ग्यापन स्टॉप कर जल तिरंगा लगाने की मांग की है हमिरपुर के बाल स्कूल में तिरंगे के गायब होने पर लोगों में रोश्पन पा हुआ है पिछले छे महीनों से तिरंगे की जगा केबल पॉल ही होने से जिला प्रशासन की कारवाई पर सवाल उठ रहे हैं क्योंकि इससे पहले भी कई बार घटिया कपड़ा तिरंगे में लगाये जाने से बार बार तिरंगा फटता रहा है अब तिरंगे के गायब होने पर लोगों ने गहरा रोश्प्रक्त किया है तिरंगे के गायब होने पर NSUI के पददिकारियों ने जिला उपाई को ग्यापन सौंप कर जल तिरंगा लगाने की मांग की है और चेताय की अगर प्रशासन ऐसा नहीं करता है तो NSUI अपने स्तर पर तिरंगा लगाएगा आपको बता दें कि देश की आन बान शान तिरंगा कई महीनों से गायब है और तिरंगे की जगा पर पॉल ही खड़ा है पाल स्कुल में 134 फीट उंचा तिरंगा स्थापित किया गया था लेकिन इसकी देख रेक में हो रही कमियों और इससे पहले घटि कपड़ा प्रयोग में लाए जाने पर तिरंगा फटता रहा है NSUI के जिला अध्यक्ष टॉनी ने कहा कि तिरंगा के नहीं होने पर जिला पदधिकारियों को ग्यापन सौंप कर जल तिरंगा लगाने की मांग की है उन्होंने जिला प्रशासन को चिताया है कि अगर प्रशा प्रशान है भारत का राष्टे धोज जिस धोज को लहराने के लिए अनेको जो स्वतंतरता से नानी है अनेको जो बीर जवान है उन्होंने प्राणों की आहुती डालकर जो है वो इस तिरंगे की शान को बढ़ाया है लेकिन बहुत ही दुख की बात है कि हिमाचल परदेश के अंदर हमिरपुर जिला का जो प्रशाशन है जो प्रशाशन है पूरा वो सोया हुआ है करीब करीब कोई तीन चार महीने से जो है वो हमारा जो राष्टे धोज है वो यहां पर नहीं है छे महीने से करीब करीब छे महीने से राष्टे धोज हमारा जो है वो ऐसे ही जो सि माचल केंदर हमिरपूर जिला जो है वो हमेशा अपने एक अलग पहचान रखता है और राष्टे धुच के इस तरह यहां पे ना भेराए जाना प्रशाशन की बहुत बड़ी जो है वो बूल है यदि प्रशाशन इसको एफर्ड नहीं कर सकता जंडा लहराने में जो है जंड राष्टे ध्वज को जो है वो दुबारा लहराया जाए उसको उसकी शान को जो है वो दुबारा से उसी प्रकार जो है वो बड़ाया जाए यदि प्रशाशन ऐसा नहीं करता है तो हम आगे की जो कारवाई है आगे का जो उनके विरुट जो प्रदर्शन है वो करेंगे बहिंस्तानी लोगोंने भी तरंगे के गायव होने पर मलाल जताया और कहा कि प्रशाचन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है उन्होंने कहा कि तरंग काफिस में से देखने को नहीं मिल रहा है और जब भी जंडा लगाया जाता है तो कुछ दिन में ही फट जाता है उन्होंने कहा कि प्रशाचन जंडे की और ध्यान दे लोगों का कहना है कि तरंग की देखवाल अच्छे से होनी चाहिए क्योंकि देश की आनवान शान तिरंगा होता है उन्होंने कहा कि पिछलों दिनों राज्य स्तरिय हमीर उत्सव के दुरान भी तरंगा नहीं लहराया गया जो की बहुत ही शर्म की बात है जो है यहां कभी देखने को मिलता है कभी नहीं परशाशन को चाहिए कि इसको इसकी देखवाल जो है वो हर प्रति दिन करनी चाहिए यह ध्वज जो है इसको हमेशा ही जब भी देखा जाए तो यह नहीं लहराया जाता है कभी लहराया जाता है कभी नहीं लहराया जाता है अभी हमारे यहां हमीर उत्सव था हमीर उत्सव दो दिन लगातार चला इन दो दिनों में हमारा रास्ट्री ध्वज जो एक तरंगा है वो नहीं लहराया गया मेरी प्रशाशन से गुजारिश है अगर यहां पे ध्वज नहीं लहराया जा रहा है इसमें क्या दिक्कत है कहां क्या परेशानी आ रही है यह बताया जाए और इसकी तरंगे की देखवाल की जाए